यूपी विधानसभाद चुनाफ के मद्यनजर भारतिय जन्ता पार्टी में उत्तर प्रदेश के लिए एक और उमीद्वारों की लिस्ट जारी कर दी है हैरानी होगी आपको जान कर कि इस लिस्ट में भी अपढ़ना यादफ का नाम शामिल नहीं है जहां कयास लगाए जो आ रहे थे कि भारतिय जन्ता पार्टी अपढ़ना यादफ को लखनव केंट से चुनावी मैदान में उतारेगी अब बीजेपी की ये जो लिस्ट सामने आई है अपढ़ना यादफ को अंदेखा कर दिया है इस लिस्ट में कई बड़े नामों के गायब होने से राजनीती गलियारों में खूप चर्चे हो रहे हैं जहां एक तरफ बीजेपी ने योगी सरकार में महिला कल्यान राज्य मंत्री स्वाती सिंग का सरोजनी नगर से टिकट कार्ट दिया है तो वहीं अपढ़ना यादफ को टिकट नहीं दिया है पहले खबर आ रही थी कि अपढ़ना यादफ को अखिलेश यादफ के सामने करहल से टिकट मिलेगा लेकिन बहाजपा ने यहां पर विधानसभा चुनाव में करहल से अपढ़ना यादफ को टिकट नहीं दिया अब फिलहाल अपर्णा यादफ को लखनव कैंक से भी टिकट मिलने के आसार बेहत कम हो गए हैं आपको बता दे टिकट मिलने की चाहत लेकर ही अपर्णा कहीं न कहीं भारतिय जंता पार्टी में शामिल हुई क्योंकि समाजबादी पार्टी उन्हें टिकट देने के लिए बिलकुल तयार नहीं थी इस बार के विधानसभा चुनाब में अब जिस तरह से बीजेपी का मिजाज अपर्णा यादफ के प्रती देखने को मिल रहा है बीजेपी भी अपर्णा पर किसी तरह की कोई महरबानी दिखाने के मिजाज में फलहाल नहीं है नेक्स्ट नाइम निउस नेशन की रिपोर्ट